दोस्तों, I welcome you all on AEC plus digital platform of advance engineering classes. Soul series में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो हम लोग theory of machine पढ़ रहे हैं और ये theory of machine का लेक्चर नंबर फोर है। I hope इससे पहले वाले सेशन आप लोगों ने देखे होंगे और काफ़ी चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी। आज का जो सेशन है इसमें मैं कुछ अच्छे क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, कैम एंड फॉलोवर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस लेकर आया हूँ और बेसिक मैकेनिज्म से रिलेटेड कुछ अच्छे क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। और अगर आप अपनी प्रिपरेशन को और भी इफेक्टिव बनाना चाहते हो, एक अच्छे लेवल पर लेकर जाना चाहते हो, तो इसके लिए हमारी एप्लीकेशन पर बैच अवेलेबल है। बैच का मेन मोटिव है प्रैक्टिस प्लस रिवीजन। तो यहाँ पर आपको लगभग 200 प्लस आवर्स के लेक्चर्स मॉड्यूल प्रोवाइड किए जाएंगे, जिससे आप आपके सब्जेक्ट को रिवीजन कर, रिवाइज कर सकते हो। साथ में यहाँ पर लगभग 3000 plus questions practice sessions, questions के प्रैक्टिस सेशंस आपको देखने को मिलेंगे। सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस का जो लेवल है काफ़ी अच्छा लेवल है, गेट ईएस लेवल के क्वेश्चन है जो कि आपको मेंस की प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। साथ में सभी सेशन की आपको Pdf भी प्रोवाइड की जाएगी और साथ में 100 प्लस टेस्ट की एक सीरीज, टेस्ट सीरीज भी इस बैच के अंदर इंक्लूड है। बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर से। एप्लीकेशन AEC plus application पर यह बैच अवेलेबल। चलिए सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के सेशन का पहला question. So it's lecture number four और आज के सेशन का जो पहला क्वेश्चन है, which one of the following statement is not correct. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? तो ध्यान से पढ़ना है स्टेटमेंट को आपको। पहला स्टेटमेंट क्या है, Hooke's joint is used to connect two rotating coplanar non intersecting shaft. तो हुक्स जॉइंट के बारे में हम ऑलरेडी क्वेश्चन कर चुके हैं लास्ट सेशन में भी। चलिए लास्ट वाला स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। Hooke's joint is use in the steering mechanism for automobile. क्या Hooke's joint steering mechanism use होता है? तो बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। हमें क्या बताना है? Not correct. इसके अलावा अगर मैं बात करूं, Oldham coupling is used to connect two parallel shaft. Yes, दो पैरेलल ऑफसेट शाफ्ट के बीच में पावर ट्रांसमिट करने के लिए हम ओल्डहाम कपलिंग का यूज करते हैं, बिल्कुल सही, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। Hooke's joint is used to connect two rotating coplanar intersecting shaft. तो अगर आपने हुक्स जॉइंट की डेफिनेशन भी पढ़ी होगी तो ये स्टेटमेंट आपको बिल्कुल याद हो गया होगा। देखिए हुक्स जॉइंट जो होता है यूनिवर्सल जॉइंट ही होता है, जो कि दो कोप्लेनर और इंटरसेक्टिंग शाफ्ट के बीच में, मिसलाइंग शाफ्ट के बीच में पावर ट्रांसमिट करने के लिए हम यूज करते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट है ये भी सही है। तो इनकरेक्ट हमसे पूछा था, तो पहला जो स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है। Connect to rotating coplanar non intersecting नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, नॉन की जगह इंटरसेक्टिंग शाफ्ट के लिए हम इसको यूज करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, क्योंकि इनकरेक्ट हमसे पूछा गया था।
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question number 62, match the column का है। यहाँ पर प्रिंसिपल और मेथड्स दी गई है लिस्ट वन में और दूसरी लिस्ट में आपको करस्पॉन्डिंग एप्लीकेशन दिए गए। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं क्लेंस कंस्ट्रक्शन। क्लेंस कंस्ट्रक्शन हम सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म जिसका एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है उसका वेलोसिटी और एक्सेलरेशन, रिलेटिव वेलोसिटी और एक्सेलरेशन निकालने के लिए हर एक लिंक का हम यूज करते हैं। तो Cleantz construction instantaneous centre of linkage से कोई मतलब नहीं, रिलेटिव एक्सेलरेशन ऑफ लिंकेज बिल्कुल, तो ए का किससे मैच होगा, टू से होगा। मूवेबिलिटी ऑफ लिंकेज मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम से कोई मतलब नहीं, डायनामिक्स से भी कोई मतलब नहीं, तो ए का किससे मैच होगा, टू से मैच होगा। Next Kennedy theorem. Kennedy theorem हम इंस्टेंटेनियस सेंटर मेथड पढ़ते हैं। कैनेडी थ्योरम क्या बोलती है कि if uh, three link are uh, in relative motion to each other then their instantaneous center must be lie on a straight line. तो इंस्टेंटेनियस सेंटर की बात की जाती है कैनेडी थ्योरम के द्वारा, तो बी किससे मैच होगा, बी मैच होगा किससे, वन से। तो टू वन कहाँ पर है, टू वन, ये ऑप्शन डी आंसर तो हमें पता चल गया। बाकी डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल हम जब वाइब्रेशन पढ़ते हैं तो वहां पर हम देखते हैं डायनामिक फोर्सेस इन लिंकेज की बात करते हैं, तो डी एलम्बर्ट प्रिंसिपल हम यूज करते हैं वहां पर। तो सी किससे मैच होगा, फोर से मैच होगा, और डी किससे मैच हो जाएगा, थ्री से मैच हो जाएगा। इसका मतलब क्या, ग्रबलर रूल हम यूज करते हैं मूवेबिलिटी मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम को फाइंड आउट करने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option D will be the correct answer. Okay, चलिए next question number 63, which mechanism produce intermittent rotary motion to a continuous rotary motion. देखिए विथ वर्क क्योंकि रिटर्न मोशन मैकेनिज्म की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर रोटेशन टू रोटेशन मोशन होता है। स्कॉच योक मैकेनिज्म की अगर हम बात करें तो यहाँ पर रोटेशन टू ऑक्सीलेशन मोशन होता है, या रेसिप्रोकेटिंग में बोल सकता हूँ। इलिप्टिकल ट्रेमल की अगर हम बात करें तो इलिप्टिकल ट्रेमल में आपका कैसा मोशन होगा, ट्रांसलेशन टू ट्रांसलेशन मोशन होता है, ट्रांसलेशन टू ट्रांसलेशन। दोनों जो स्लाइडर है वो दोनों स्लाइडर क्या करते हैं, ट्रांसलेट ही करते हैं। जेनेवा मैकेनिज्म होती है जिसमें रोटेशन मोशन को कन्वर्ट किया जाता है, रोटेशन मोशन जो है वो इंटरमिटेंट रोटरी मोशन में कन्वर्ट होता है। जेनेवा मैकेनिज्म यूज की जाती है इंडेक्सिंग के लिए, जेनेवा मैकेनिज्म यूज की जाती है किसके लिए, इंडेक्सिंग के लिए। ओके, मिलिंग मशीन में यहाँ पर इंटरमिटेंट मोशन मैकेनिज्म होता है, इनपुट लिंक कंप्लीट रोटेट होती है, जो आउटपुट लिंक होती है वैसे रुक रुक के चलती है। आप देख सकते हो उसका डायग्राम भी यहाँ पर दिया हुआ है। ये वाली जो लिंक है, ये वाली लिंक पूरा टर्न होगी और ये वाली लिंक जो है इसमें ऐसे स्लॉट बने हुए हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, यहाँ पर इसका जो मोशन है कैसा होगा, इंटरमिटेंट मोशन होगा। ओके, तो जेनेवा मैकेनिज्म ध्यान रखें, इंटरमिटेंट मोशन मैकेनिज्म होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, question number 64। A cam rotating with a uniform angular velocity pushes its flat face radial upward. ठीक है, केम रोटेट कर रही है तो जो फ्लैट फेस है उसको क्या करेगी, फॉलोवर के उसको ऊपर की तरफ पुश करेगी, बिल्कुल करेगी। If the nature of the upward displacement of the follower with respect to the angle of cam, देखिए ये एंगल है, ये केम है, इसका एक एंगल होगा, केम एंगल जिसे हम बोलते हैं, और ये जो फॉलोवर है इसका डिस्प्लेसमेंट का नेचर क्या बोला गया है, साइक्लोइडल। देखिए हम चार तरह के मोशन पढ़ते हैं, uniform velocity, uniform acceleration, SHM and cycloidal motion. तो यहाँ पर बोला गया है कि मोशन जो है कैसा है, साइक्लोइडल मोशन है। अब आगे क्या बोला गया है यहाँ पर, then what is the shape of the acceleration curve. तो एक्सेलरेशन कर्व का स्लेप आप, शेप आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहली बात तो एक्सेलरेशन जो होता है कमी, साइक्लोइडल मोशन जो है वो सबसे ज्यादा प्रीफर किया जाता है हाई स्पीड एप्लीकेशन पर, क्योंकि वहां पर जर्क की प्रॉब्लम नहीं होती। तो जर्क की प्रॉब्लम नहीं होती तो एक्सेलरेशन इन्फिनाइट नहीं होगा। पहला ऑप्शन जो है उसको आप वैसे भी आप कैंसिल आउट कर सकते हो। बाकी आपको साइक्लोइडल मोशन के बारे में पता होना चाहिए। देखिए साइक्लोइडल प्रोफाइल कैसे मिलती है। साइक्लोइडल जो होता है it is a locus of a point on a circumference of a circle which roll on a fix surface without slipping. तो वो जो लोकस होता है उस पॉइंट का, जैसे कि सपोज मैंने ये एक प्लेन सरफेस ली, इस पर एक सर्कल लिया और इस सर्कल को मैं क्या कर रहा हूँ, रोल कर रहा हूँ इस प्लेन सरफेस पर विदाउट स्लिपिंग। तो यहाँ पर इस पॉइंट का जो लोकस होगा, ये लोकस ही क्या कहलाएगा आपका, साइक्लोइडल कहलाएगा। तो साइक्लोइडल मोशन जो होता है इसमें कोई जर्क नहीं होता है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट कर्व तो वैसा ही बनेगा। इसके वेलोसिटी कर्व की अगर आप बात करेंगे तो वेलोसिटी जो होती है वो सेंटर में जाके क्या होती है, मैक्सिमम होती है और एंड पर क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। और वेलोसिटी कर्व अगर इस तरह से होता है तो इसका जो एक्सेलरेशन कर्व है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो ये कर्व आपको पता होना चाहिए, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट कर्व। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो होगा ये मैच करेगा किससे, acceleration of cycloidal motion. Okay, तो करेक्ट आंसर क्या होगा। अब देखिए ये वाला जो है डायग्राम ये किसका हो जाएगा, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। ये किसके लिए बनेगा, ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मोशन का एक्सेलरेशन डायग्राम बनेगा, क्योंकि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है और ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी अगर है तो उसका एक्सेलरेशन डायग्राम ये बनेगा, और ये एसएचएम अगर है तो सिंपल हार्मोनिक मोशन अगर होगा तो एक्सेलरेशन डायग्राम ऐसा बनेगा। ये साइक्लोइडल मोशन के लिए इस तरह का होता है, साइक्लोइडल मोशन के लिए जो एक्सेलरेशन डायग्राम होता है कुछ इस तरह से होता है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को पता होना चाहिए। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option C will be the correct answer. ये देख लीजिए, डिस्प्लेसमेंट कर्व इस तरह से मिलेगा, वेलोसिटी इस तरह से और एक्सेलरेशन इस तरह से। डिस्प्लेसमेंट जो है वो थीटा बाई टू पर मैक्सिमम होता है, एक्सेलरेशन जो है ये थीटा बाई फोर पर और थ्री थीटा बाई फोर पर, इन दोनों पॉइंट पर क्या होती है वैल्यू मैग्नीट्यूड वाइज सेम होती है। चलिए next question 65, consider the following statement pertaining to an example for a cylindrical pair. तो सिलेंड्रिकल पेयर का एग्जांपल, सिलेंड्रिकल पेयर का एग्जांपल आपको बताना है इनमें से कौन सा है। Piston and cylinder of an IC engine, तो देखिए piston and cylinder of IC engine, तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में नो डाउट पेयर तो बनता है सिलेंड्रिकल, क्यों? क्योंकि पिस्टन जो है रेसिप्रोकेट भी कर सकता है और रोटेट भी कर सकता है, बट इस पिस्टन को हम कनेक्ट कर देते हैं किससे, कनेक्टिंग रॉड से, तो जिसकी वजह से इसका जो रोटेशनल मोशन है ये क्या हो जाता है, अरेस्ट हो जाता है। इसीलिए यहाँ पर इसको हम सिलेंड्रिकल पेयर नहीं बोलेंगे, इसको हम यहाँ पर कौन सा मोशन हो रहा है, केवल रेसिप्रोकेटिंग मोशन हो रहा है, तो इसलिए इस पेयर को हम क्या बोलेंगे, प्रिज्मेटिक पेयर बोलेंगे या फिर स्लाइडिंग पेयर बोलेंगे। तो ये तो होगा नहीं। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं shaft supported by a foot step bearing. तो फुट स्टेप बियरिंग की अगर हम बात करें तो ये एक्सियल थ्रस्ट बियरिंग होता है, देख लीजिए कुछ इस तरह से हम इसका डायग्राम बनाते हैं फुट स्टेप बियरिंग का। अभी शाफ्ट का मोशन देखिए, ये जो शाफ्ट है ये रोटेट भी कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है, बियरिंग के अंदर है तो रोटेशन मोशन तो डेफिनेटली अलाउड रहेगा, और इसके अलावा ये ट्रांसलेट कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है। तो ये यहाँ पर इसकी कितनी डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगी, दो हो जाएगी, तो इसको हम बिल्कुल कंसिडर करेंगे इन सिलेंड्रिकल पेयर, ये भी रहेगा। डॉक्टर इंजेक्शन सीरीज, तो डॉक्टर इंजेक्शन सीरीज की अगर हम बात करें तो सिरिंज जो है वो घूम भी सकती है और ट्रांसलेट भी कर सकती है, तो ये भी आपका सिलेंड्रिकल पेयर की कैटेगरी में आएगा। A screw driver operating on a screw, देखिए स्क्रू ड्राइवर जो है वो क्या करता है, इसे बस हम उसको टर्न कर सकते हैं। आप देखेंगे कि वो जो ड्राइवर हो रहेगा वो आगे पीछे ट्रांसलेट नहीं होता है, तो ये सिलेंड्रिकल पेयर नहीं होगा। तो यहाँ पर टू एंड थ्री मतलब ऑप्शन बी जो होगा क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। सिलेंड्रिकल पेयर हमसे पूछा गया था, तो सिलेंड्रिकल पेयर जो रहेगा कौन रहे, कौन सा रहेगा, टू एंड थ्री, मतलब option B will be the correct answer. Okay चलिए next question, the below figure shown the required velocity profile for a follower on a cam during its rise. Okay, ये आ, क्या बोला है, the below figure show the required velocity profile. ये क्या है, वेलोसिटी प्रोफाइल है, ये वेलोसिटी प्रोफाइल हमें दी गई है। ओके, नो डाउट। फॉलोवर का मोशन हो रहा है। If the driving cam is rotating at a uniform velocity, cam तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी होती है उसकी। Okay, the nature of the displacement recommended for the follower. अब देखिए फॉलोवर का ये वेलोसिटी डायग्राम हमें दिया है। ये वेलोसिटी डायग्राम की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर वेलोसिटी जो है वो लीनियरली इंक्रीज हो रही है, वेलोसिटी लीनियरली इंक्रीज हो रही है, इसका मतलब एक्सेलरेशन जो रहेगा, अगर मैं इसका एक्सेलरेशन डायग्राम बनाता हूं इसी में कंटिन्यू, तो एक्सेलरेशन डायग्राम कैसा बनेगा? ओके चलिए, या तो आप एक्सेलरेशन डायग्राम बना के आप पता कर सकते हो अगर आपको सभी मोशन का वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट का रूप पता है तो, या फिर यहाँ पर आप आइडिया लगा सकते हो। देखिए वेलोसिटी लीनियरली इंक्रीज हो रही तो इसकी इक्वेशन मैं लिख सकता हूँ, वेलोसिटी मतलब कि d d x by d theta, d x by d theta, या इस तरह से नहीं लिखेंगे अपन, सॉरी, इसको अपन इस तरह से लिखते हैं, d x by d t लिख लेता हूँ, टाइम के रिस्पेक्ट में ले लेता हूँ यहाँ पर। तो d x by d t जो है यहाँ पर ये क्या है, कांस्टेंट है। Okay, d x by d t जो है क्या है, कांस्टेंट है। ये वेलोसिटी है ना, तो वेलोसिटी अगर है तो सॉरी यहाँ पर ये इक्वेशन नहीं बनेगी, जस्ट वेट, यहाँ पर मैं इसको इस तरह से लिखूंगा, वेलोसिटी मतलब x dot is equal to m into t, ऐसा लिख सकता हूं, क्योंकि ये लीनियरली इंक्रीज कर रहा है ना। अरे अल्टीमेटली मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये क्या है, स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन ओरिजिन से पास होगी तो क्या बनेगी, y is equal to m x. तो यहाँ पर y क्या है, वेलोसिटी, और x क्या है यहाँ पर, क्रैंक एंगल थीटा बोल सकते हो, या यहाँ पर आप इसको बोल सकते हो t भी बोल सकते हो। तो अगर मुझे निकालना है क्या, अगर मुझे निकालना है एक्सेलरेशन तो क्या लिखूंगा, d x dot by d theta, तो ये क्या बन जाएगा, m, मतलब ये यूनिफॉर्म, ये किस मोशन की बात चल रही है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मोशन की बात चल रही है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मोशन की बात चल रही है।
क्योंकि एक्सेलरेशन जो है ये d x dot by d theta x double dot बन जाएगा, तो ये क्या है, कांस्टेंट। और यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के केस में डिस्प्लेसमेंट जो होता है पैराबोलिक होता है। अगर ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो आप इस इक्वेशन को डिस्प्लेसमेंट निकालना तो इसका इंटीग्रेशन करोगे, तो इसका इंटीग्रेशन करोगे तो स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर, तो इसीलिए यहाँ पर जो डिस्प्लेसमेंट कर्व मिलेगा वो कैसा मिलेगा, पैराबोलिक मिलेगा। इसको आप थोड़ा सा आइडिया लगाकर भी आंसर कर सकते थे। वेलोसिटी अगर यूनिफॉर्म है तो डिस्प्लेसमेंट जो रहेगा कर्व कैसा रहेगा आपका, पैराबोलिक रहेगा। ओके, वेलोसिटी जो है वो क्या है, uniform velocity. Okay, sorry, velocity is not a uniform, acceleration is uniform. Velocity तो कंटिन्यूअसली क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, तो यहाँ पर एक्सेलरेशन जो होगा कैसा होगा, पैराबोलिक होगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, an ellipse and ellip trammel, elliptical trammel की बात चल रही है। The length of the link connecting to the two slider is hundred. ये दो स्लाइडर हैं, इन दोनों को कनेक्ट करने वाली जो लिंक है इसकी लेंथ हमें दे रखी है कितनी, hundred. Okay, hundred M M. The tracing pen is place 150 M M extension to this link. अच्छा, तो ट्रेसिंग पेन को जो है हमने क्या किया, इससे 150 मीटर एक्सटेंशन पर पेन की प्लेस किया। ये पी पॉइंट हो गया, ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट बी हो गया, ये पॉइंट हो गया P. The major and minor axis of the ellipse trace by the mechanism. देखिए इस पॉइंट का हम लोकस देखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक इलिप्स मिलेगा। तो उस इलिप्स की इक्वेशन क्या होती है, x square by x square by A P का square plus y square by B P का स्क्वायर इज इक्वल टू वन। तो ए पी जो होता है ये क्या होता है, सेमी मेजर एक्सिस, और बी पी जो होता है सेमी माइनर एक्सिस। तो ए पी जो है देख लीजिए कितना हो गया, ए पी यहाँ पर हो गया कितना, 250 हो जाएगा। बी पी जो है कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये 100 हो जाएगा। ये सेमी मेजर एक्सिस और सेमी माइनर एक्सिस क्यों, देखिए x square by A square plus y square by B square is equal to C is equal to one, ये फॉर्मूला होता है एलिप्स की इक्वेशन का। और मेजर एक्सिस पूछी हमसे तो मेजर एक्सिस कितनी होती है, ये टू ए होगी, तो कितना हो जाएगा two into five two fifty, तो ये बन जाएगा फाइव हंड्रेड एम एम।
माइनर एक्सिस अगर हमसे पूछिए तो ये माइनर एक्सिस कितनी होगी, टू बी होगी। तो ये कितना आ जाएगा, हंड्रेड इंटू टू मतलब टू हंड्रेड। तो फाइव हंड्रेड और टू हंड्रेड ऑप्शन में है क्या, फाइव हंड्रेड और टू हंड्रेड ऑप्शन डी में है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, इस इलिप्स का एरिया अगर पूछा होता आपसे तो एरिया का भी रिलेशन याद रखें, pi into A into B, ये एरिया होता है। और ए और बी जो होता है ये सेमी मेजर और सेमी माइनर एक्सिस होता है। मेजर एक्सिस अगर आपसे पूछा है तो टू ए, माइनर एक्सिस पूछा है तो टू बी। ध्यान रखिए फॉर्मूला याद रखिए, X square upon A P का square plus Y square upon B P का स्क्वायर। ये जो पी पॉइंट है एक्सटेंशन पे था, यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर आएगा तो A P major axis, B P जो है माइनर एक्सिस, ये बन जाएगा। तो ये आप यहाँ से इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68 क्या बोल रहा है, the differential gear is fitted on a rear axis of automobile, its function is. देखिए जो डिफरेंशियल गियर हम लगाते हैं ऑटोमोबाइल में रियर एक्सल में, तो यहाँ पर बेसिकली एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन लगी होती है। ओके, एपिसाइक्लिक गियर ट्रेन लगी होती है जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होती है कितनी होती है, दो होती है। तो देखिए रियर एक्सल पर जो डिफरेंशियल लगा होता है वो क्या करता है, वो देखिए आप जब भी गाड़ी को टर्न करते हो तो देखिए टर्निंग होती है तो ये व्हील को ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा, ये व्हील को कम डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा। सपोज इस तरफ से अगर टर्निंग हो रही तो ये दो डिग्री ऑफ फ्रीडम प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर अगर ऑप्शन को पढ़ें तो to rotate the front wheel at different speed, बेटा फ्रंट व्हील नहीं रियर व्हील पर लगा होता है ये। To rotate the back wheel at the same speed during the turning, ऐसा कुछ भी नहीं। To rotate the back wheel at different speed during turning और to permit the two back wheel to rotate at the different speed when driving is in straight path. Straight path में होगी तो डिफरेंट स्पीड थोड़ी होगी, स्ट्रेट पाथ में होगी तो सेम स्पीड होगी। जब रोटेट होगा गा, गाड़ी टर्न होगी तो इन दोनों की जो स्पीड रहेगी वो क्या रहेगी, अलग रहेगी। ये दोनों व्हील की जो स्पीड रहेगी वो क्या रहेगी, अलग अलग रहेगी। उसको परमिट करता है कौन, ये differential gear. Okay, epicyclic gear train यहाँ पर यूज होती है और इसकी जो डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है ये दो होती है। तो दो का मतलब यही हुआ कि ये अलग अलग मोशन प्रोवाइड करता है दोनों को।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, दो स्टेटमेंट है, method of obtaining different mechanism by fixing in a turn different link in a kinematic chain is known as the inversion. Yes, inversion का मतलब क्या होता है, जो चेन होती है उसमें हम अलग-अलग लिंक को फिक्स करके अलग-अलग मैकेनिज्म को ऑब्टेन करते हैं, उससे हम क्या बोलते हैं, इन्वर्जन बोलते हैं। बिल्कुल सही डेफिनेशन है। स्टेटमेंट 2 को पढ़ लीजिए, Scotch yoke mechanism is a inversion of double slider crank mechanism, बिल्कुल सही है। डबल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म के तीन इन्वर्जन होते हैं, elliptical trammel, Scotch yoke mechanism और ओल्डाम कपलिंग। तो स्कॉच योक मैकेनिज्म जो है डबल स्लाइडर का इन्वर्जन है, बिल्कुल है। दोनों स्टेटमेंट सही है, बट एक्सप्लेनेशन तो ऐसा कुछ है नहीं। तो आंसर क्या होगा, both statement are correct individually but the statement 2 is not a correct explanation of statement 1। Explanation यहाँ पर नहीं है, ये, ये तो इंडिविजुअल स्टेटमेंट बन गए ना दोनों, कोई आपस में रिलेशन नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question, the minimum number of link, काफी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखें। The minimum number of link in a constant planar mechanism involving revolute pair and two higher pair. तो मिनिमम नंबर ऑफ लिंक आपको बताना है constant planar mechanism. Constant planar mechanism का मतलब क्या हुआ, जिसका डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होगा, 1 होगा। और इसमें हमें पहले ही बोल दिया कि हायर पेयर कितने हैं यहाँ पर, 2 है। तो मिनिमम नंबर ऑफ लिंक आपको बताना है, 3 4 5 6। तो देखिए ग्रबलर क्राइटेरिया आप पढ़ते हो, डिग्री ऑफ फ्रीडम का क्या पढ़ते हो आप, 3 into N minus one minus two J, okay. और अगर यहाँ पर डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 है तो डिग्री ऑफ फ्रीडम 1 है तो आपको पता है प्लेनर मैकेनिज्म में हायर पेयर अभी कंसिडर नहीं करें। डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर 1 है तो यहाँ पर हमारे पास रिलेशन क्या बन जाता है, 1 is equal to three N minus three minus two J. ये 3 इधर आ जाएगा, क्या बन जाएगा 4, और टू जे भी इधर आ जाएगा तो क्या बन जाता है three N is equal to two J plus four. तो यहाँ पर आप देखते हैं कि मैकेनिज्म के लिए ये जो टर्म है 4 ऑलवेज इवन, 2 का मल्टीप्लाई हो रहा है जे में तो ये टर्म भी इवन, तो यहाँ पर ये जो थ्री एन की वैल्यू है it must be even, ये भी क्या होना चाहिए, मस्ट बी इवन, ओके। तो और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ जे भी, अगर एच भी लेता हूँ तो एच की वैल्यू तो ऑलरेडी 2 है ना, एच की वैल्यू तो ऑलरेडी 2 है, तो वो 2 लूंगा मैं सीधा, 2 अगर मैं लेता हूँ तो यहाँ पर, अ, यहाँ पर 6 हो जाएगा, तो वो भी इवन रहेगा। यहाँ पर कितना हो जाएगा, 2 अगर मैं इधर लूंगा तो ये माइनस थ्री माइनस टू ये छः हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आप इसको जे को भी ले, मतलब एच को भी लेके कर सकते हो। तो N three N must be even, तो एन जो है ये क्या होना चाहिए, इवन होना चाहिए।
एन इवन में क्या हो सकता है, एन दो हो सकता है, चार हो सकता है, छह हो सकता है, आठ हो सकता है। दो से तो केवल पेयर मिलता है और चार लिंक है, चार पेयर है, चार लिंक है, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वन कब होगी, जब चारों पेयर कैसे होंगे, टर्निंग पेयर होंगे। तो नेक्स्ट ऑप्शन जो बचा आपके पास क्या बचा, छह ही बचा। तो करेक्ट आंसर जो रहेगा क्या रहेगा, छह रहेगा। देख लीजिए यहाँ पर अगर हम छह लिंक ले लेते हैं तो देखिए छह लिंक अगर अपन लेते हैं यहाँ पर तो three into six is equal to यहाँ पर टू इंटू छह पेयर प्लस सिक्स कितना हो रहा है, छह थ्री अट्ठारह इज इक्वल टू बारह प्लस छह अट्ठारह। देख लीजिए मैच कर रहा है, यहाँ पर दो हायर पेयर जोड़ लिए ना मैंने, तो इसको आपको समझना होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, कितने मिनिमम नंबर ऑफ लिंक की जरूरत पड़ेगी अगर आपको एक कंस्टेंट प्लेनर मैकेनिज्म की जरूरत है और जिसके अंदर दो हायर पेयर है, तो minimum number of link required should be six. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है, इसको भी आप रिफर कर सकते हो अगर आपको जरूरत लगता है तो। Next question number seventy one, while designing a cam pressure angle is one of the most important parameter which is directly proportional to. देखिए प्रेशर एंगल जो होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, बेस सर्कल रेडियस के, ये आप ध्यान रखें, या बेस सर्कल डायमीटर बोलें या रेडियस बोलें, बेस सर्कल डायमीटर या रेडियस दोनों बात सेम है। और बेस सर्कल से ही केम के केस में बेस सर्कल जो होता है सबसे इंपॉर्टेंट सर्कल होता है, बेस सर्कल से ही केम का क्या दिया जाता है, स्पेसिफिकेशन दिया जाता है। बेस सर्कल से ही केम का क्या दिया जाता है, स्पेसिफिकेशन दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Consider the following statement in a slider crank mechanism the slider is at its dead centre position when. देखिए स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म में स्लाइडर जो है वो डेड पोजीशन पर, डेड पोजीशन मतलब एक्सट्रीम पोजीशन, एक्सट्रीम पोजीशन मतलब थीटा की वैल्यू जो है क्या है, जीरो है। थीटा की वैल्यू जो है क्या है, जीरो है, इनर डेड सेंटर पर है सपोज। अब यहाँ पर हमसे क्या पूछा, slider velocity is zero, theta का जीरो होगा तो डेफिनेटली वेलोसिटी भी जीरो होगी। सिंपल हार्मोनिक मोशन करता है, वेलोसिटी क्या होता है, R into omega sine theta plus sine two theta divided by two N. तो थीटा अगर जीरो है तो यहाँ पर वेलोसिटी जो होगी वो भी क्या होगी, जीरो होगी। तो ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल करेक्ट है। वेलोसिटी मैक्सिमम नहीं रहेगी, वेलोसिटी मैक्सिमम होती है जब मिड पोजीशन पर होता है, थीटा की वैल्यू कितनी होती है, नाइन्टी होती है।
स्लाइडर एक्सेलरेशन इज जीरो, ये भी गलत है। एक्सेलरेशन जीरो आपका कब होगा, जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रहेगा। यहाँ पर स्लाइडर एक्सेलरेशन जो होता है क्या होता है, मैक्सिमम होता है वन और फोर, मतलब आंसर जो होगा हमारा वन होगा। इस समय स्लाइडर का जो एक्सेलरेशन होगा वो भी क्या होगा, मैक्सिमम होगा। इनिशियली देखिए जर्क के साथ स्टार्ट होता है तो एक्सेलरेशन जो रहेगा काफी ज्यादा रहेगा। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला भी आप लगाओगे तो वहां पर आपको पता चल जाएगा acceleration never be a zero when theta is zero. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर पता चल गया option A. Next question number 73 क्या बोल रहा है, which of the following are associate with Ackermann steering mechanism use in automobile. देखिए अकरमैन के बारे में मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ पर इसके अंदर केवल टर्निंग पेयर होते हैं। टर्निंग पेयर होने की वजह से इसकी लाइफ जो होती है वो ज्यादा होती है। ये जो है करेक्ट स्टीयरिंग कंडीशन को तीन पोजीशन पर फॉलो करती है बस। तो ये सारे पॉइंट पता होना चाहिए। तो पहला statement as a both sliding and turning pair बिल्कुल गलत बात है। ये बात चल रही है किसकी, डेविस की। डेविस में होता है स्लाइडिंग और टर्निंग पेयर दोनों। Less friction and hence long life, yes यहाँ पर केवल टर्निंग पेयर होते हैं इसलिए फ्रिक्शन जो होता है कम होता है और लाइफ क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। लॉन्ग लाइफ, लगभग इसकी लाइफ जो होती है पचास हजार से लेके साठ हजार किलोमीटर के आसपास इसकी लाइफ होती है, किलोमीटर में लिखी जाती है लाइफ इसकी। Mechanically correct in all the position बिल्कुल गलत है। Mathematically not accurate except in three position बिल्कुल सही है। एज ओनली टर्निंग पेयर ये भी सही है। Control movement of two front wheel ये भी सही है। यहाँ पर इससे हम क्या करते हैं, केवल दो फ्रंट व्हील के मूवमेंट को ही कंट्रोल कर सकते हैं। तो two four five six, two four five six option A जो होगा क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। अपार्ट फ्रॉम दिस डेविस के बारे में आपको पता होना चाहिए जिसके अंदर स्लाइडिंग और रोलिंग पेयर, स्लाइडिंग और टर्निंग पेयर दोनों होते हैं। डेविस मैकेनिज्म की जो लाइफ होती है कम होती है, 500 टू 600 किलोमीटर होती है। इसके अंदर फ्रिक्शन ज्यादा रहेगा क्योंकि स्लाइडिंग पेयर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 74 असरेशन रीजन का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा। Hooks joint connect two non parallel non intersecting shaft to transmit motion with a constant velocity ratio. तो ये बिल्कुल स्टेटमेंट आप याद रख लें कि हुक्स जॉइंट है वो नॉन इंटरसेक्टिंग के लिए यूज नहीं होता है, वो यूज होता है किसके लिए, इंटरसेक्टिंग शाफ्ट के लिए। तो पहला स्टेटमेंट गलत है, और जब भी पहला स्टेटमेंट गलत होता है तो फिर आपको आगे सोचने की भी जरूरत नहीं है, आंसर आपका बन जाता है D, A is false and B जो होगा, आर जो होगा क्या होगा, डेफिनेटली ट्रू होगा। तो hooks joint connected to two shaft the axis of which do not remain in alignment while in motion. तो मिस अलाइनमेंट शाफ्ट के लिए हम यूज करते हैं, तो ये अलाइनमेंट में नहीं रहेगा, तो बिल्कुल सही बात है। ये स्टेटमेंट जो है क्या है, करेक्ट है। और पहला वाला जो स्टेटमेंट है ये क्या है, इनकरेक्ट है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option D will be the correct answer.
ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 75, दो स्टेटमेंट है आपको बताना है। Which of the above can rightly be consider as a successfully constant motion. Successfully constant motion या फोर्सफुली कंस्टेंट मोशन भी हमसे पूछा जा सकता था। फोर्सफुली कंस्टेंट मोशन, तो आपको बताना है इन दोनों में से कौन सा सक्सेसफुली या फोर्सफुली कंस्टेंट मोशन है। Piston reciprocating inside the engine cylinder, बिल्कुल मैंने आपको बताया था, ये भी एक फोर्सफुली कंस्टेंट मोशन है। Motion of the shaft between foot step bearing, ये भी एक सक्सेसफुली या फोर्सफुली कंस्टेंट मोशन का एग्जांपल है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ये कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं, successfully completely constant motion, incomplete constant motion और सक्सेसफुली या फोर्सफुली कंस्टेंट मोशन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, ऑप्शन सी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 76, a planar mechanism has 10 link and 12 rotary joint. Using a Grubler criteria the number of degree of freedom of the mechanism. तो बिल्कुल आसान है, 10 लिंक है तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन माइनस ट्वेंटी फोर, तो आंसर कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा। कैसे मैंने किया ये आपको समझ में आया होगा। हम ग्रबलर क्राइटेरिया लगाएंगे, डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है कैसे निकालते हैं, three into N minus one minus two J minus H. H तो यहाँ पर दिया हुआ नहीं, एन दिया हुआ है कितना 10, नंबर ऑफ लिंक कितनी है 10, number of joint rotary joint बोल रखा मतलब सारे जो पेयर होंगे लोअर होंगे, तो वैल्यू को पुट करेंगे तो आंसर आ जाएगा 3। चलिए next question number 77, the number of instantaneous centre of rotation in a slider crank quick return mechanism. तो देखिए slider crank quick return mechanism, अब यहाँ पर आपको नंबर ऑफ लिंक नहीं दी गई है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि slider crank quick return mechanism जो होती है इसमें नंबर ऑफ लिंक 4 होती है, और 4 नंबर ऑफ लिंक है तो नंबर ऑफ इंस्टेंटेनियस सेंटर जो होता है क्या होता है, N into N minus one by two. तो यहाँ पर 4 इंटू थ्री बाई टू, तो कितना आ जाएगा आपका 2 6 आ जाएगा आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78 क्या बोल रहा है, in a cam drive it is essential to offset the axis. ठीक है, ऑफसेट रखा जाता है, जैसे कि सपोज ये केम है हमारी, this will be the cam, इसका सेंटर ये है और ये फॉलोवर है। तो देखिए इसका जो एक्सिस है और इसका जो एक्सिस है, इन दोनों के बीच में क्या है, ऑफसेट, इसे ही बोला जाता है ऑफसेट।
J offset. तो ये ऑफसेट क्यों दिया जाता है? वियर को कम करने के लिए, decrease the wear between the follower and cam surface. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80, लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का। The choice of displacement diagram during a rise और return of follower of a cam and follower mechanism is based on dynamic consideration for high speed cam. तो हाई स्पीड कैम के लिए मैंने आपको बताया साइक्लोइडल मोशन जो होता है मोस्ट प्रीफर होता है। क्यों? क्योंकि नो जर्क, जर्क नहीं होगा यहाँ पर, ड्वेल पीरियड नहीं होता है, no dwell period, no dwell, completely zero velocity नहीं होती है तो जर्क नहीं होता, इसलिए हाई स्पीड एप्लीकेशन के लिए सबसे ज्यादा प्रीफर किया जाता है। मैक्सिमम स्पीड जो होती है ये two S omega by theta, ये मैक्सिमम वेलोसिटी होती है in case of cycloidal motion. तो करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन ए रहेगा, ध्यान। ओके, तो टोटल 20 क्वेश्चंस देखें तो हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, और आगे के सेशन में हम गियर से रिलेटेड क्वेश्चन देखने वाले हैं। Okay, so thank you very much to join the session. और सेशन की Pdf के लिए आप इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, AEC plus app and YT discussion channel. Session अगर आपको पसंद आया तो इसको जरूर मेंशन करें कमेंट्स बॉक्स के अंदर। इस टेलीग्राम ग्रुप की लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप एक्सेस कर सकते हो। Okay, so thank you very much to join the session. मिलेंगे हम नेक्स्ट सेशन में। Good bye, take care.